नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। नीति आयोग की गवर्निंग काउंसिल की बैठक, सातवीं बैठक हो रही है दिल्ली में इस समय। राष्ट्रपति भवन में ये बैठक हो रही है। राष्ट्रपति भवन का जो कॉन्फ्रेंस सेंटर है वहाँ पर ये बैठक हो रही है। जुलाई 2019 के बाद पहली बार ये फिजिकल बैठक हो रही है और इस बैठक का जो फॉर्मेट है, इस, इस काउंसिल के चेयरमैन प्रधानमंत्री होते हैं, वाइस चेयरमैन नीति आयोग का जो अध्यक्ष होता है वो होता है। और इस बैठक में सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित क्षेत्रों के लेफ्टिनेंट गवर्नर शामिल होते हैं। ये इनविटेशन जो है नॉन ट्रांसफरेबल होता है। इसका मतलब मुख्यमंत्री या लेफ्टिनेंट गवर्नर अपनी जगह अपना कोई प्रतिनिधि यहाँ नहीं भेज सकते। इस बैठक के एजेंडे में मुख्य रूप से तीन विषय थे। पहला, जो नई शिक्षा नीति है उसको लागू करने का रोड मैप। दूसरा, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन पर बातचीत, सुझाव मुख्यमंत्रियों के क्या है, राज्यों के, दूसरे केंद्र शासित इलाकों के क्या है और केंद्र सरकार इस बारे में क्या सोचती है, मंत्रालय क्या सोचता है, सरकार किस तरह से आगे बढ़ना चाहती है, खासतौर से दलहन और तिलहन को लेकर जो है वो सरकार की चिंता ज़्यादा है। और तीसरा विषय है इसमें अर्बन डेवलपमेंट और अर्बन गवर्नेंस। अर्बन गवर्नेंस का मुद्दा लगातार जो है फोकस में है केंद्र सरकार के और इस पर काम सरकार लगातार कर रही है और इसको बढ़ावा देना चाहती है। जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस है उनका, उनके कामकाज में सुधार, उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार, इन सब पे काम करना चाहती है। किसी भी मुख्यमंत्री के लिए अपने राज्य की इन मुद्दों से संबंधित समस्याएं या उसके अलावा भी कई मुख्यमंत्री उसका भी इस्तेमाल करते हैं। जैसे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने सेस को लेकर सवाल उठाया जो मिनरल्स की माइनिंग से मिलता है। लेकिन मुख्यमंत्रियों के लिए औपचारिक रूप से अपने राज्य का मुद्दा उठाने का सबसे बड़ा और सबसे अच्छा मंच है, क्योंकि यहाँ पर दूसरे मुख्यमंत्रियों के अलावा प्रधानमंत्री खुद मौजूद रहते हैं, पूरी बैठक में मौजूद रहते हैं, सबकी बात सुनते हैं, इसके नोट्स लिए जाते हैं, फिर आगे इस पर कार्रवाई होती है। दो मुख्यमंत्री, दो राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने तय किया इसमें नहीं आएंगे। एक, एक ने बायकॉट की घोषणा की और एक ने चालाकी से चुप्पी का सहारा लिया। बायकॉट की घोषणा जाहिर है कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने की।
वो पिछले लगभग एक साल से केंद्र सरकार के लगातार खिलाफ है। धान की जो खरीद है उसको लेकर जो मुद्दा उठा तब से वो सबसे ज़्यादा केंद्र के सरकार के खिलाफ है। वो चाहते थे कि जितना भी तेलंगाना में धान की पैदावार हुई है सब केंद्र सरकार खरीद ले, उससे केंद्र सरकार ने मना कर दिया। तो उसके बाद से और उसके अलावा उनके कई मुद्दे हैं। दूसरा बड़ा मुद्दा मैं कई बार उन, उनके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, उसमें बता चुका हूँ कि सबसे बड़ा मुद्दा तेलंगाना में केसीआर के लिए है बीजेपी की बढ़ती हुई ताकत। बीजेपी चैलेंजर के रूप में तेलंगाना में उभरी है केसीआर के सामने। तो केसीआर को लग रहा है कि हमारी लड़ाई अब जो है वो बीजेपी से होनी है, इसलिए प्रधानमंत्री के साथ या बीजेपी के साथ दोस्ती जो है वो उनको राजनीतिक रूप से महंगी पड़ सकती है। ये कंसिडरेशन किसी भी पार्टी का, रीजनल पार्टी का खास तौर से हो सकता है, ऐसे में वो इस तरह का व्यवहार कर सकती है। लेकिन सभी राज्यों में ये परिस्थिति होती है, ज़्यादातर राज्यों में। जैसे पश्चिम बंगाल की बात कर लें, वहाँ भी यही परिस्थिति है। या आप छत्तीसगढ़ की बात कर रहे हैं, रीजनल पार्टी की बात नहीं कर रहे हैं, कांग्रेस पार्टी की बात कर रहे हैं, या राजस्थान की बात कर लीजिए, या या उसके अलावा जो है किसी और राज्य को ले लीजिए जहां भारतीय जनता पार्टी और विपक्षी दल, जिसकी वहां पर गैर भाजपा दल की जो सरकार है, उनमें एक तरह का राजनीतिक टकराव, प्रतिस्पर्धा रहती ही है। इसके बावजूद मुख्यमंत्री आते हैं, क्योंकि अगर उनको अपने राज्य का विकास करना है तो केंद्र सरकार से मिलकर चलना पड़ेगा। केंद्र सरकार को अगर देश का विकास करना है तो राज्य सरकारों से मिलकर चलना पड़ेगा। ये यही कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है कि राज्य और केंद्र मिलकर देश के विकास के बारे में सोचें, क्योंकि अगर प्रदेश का विकास नहीं होगा तो देश का विकास भी रुकेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि प्रदेश पीछे जाए और, और देश जो है आगे बढ़ता जाए, ये संभव नहीं है। तो इसलिए कोशिश होती है कि एक कामकाजी रिश्ता बना रहे। राजनीति अपनी जगह है, गवर्नेंस अपनी जगह है। तो राज्यों की ज़रूरत होती है केंद्र से और केंद्र की ज़रूरत होती है राज्यों से। तो दोनों का ये म्यूचुअल बेनिफिट का रिश्ता होता है, अगर चलाना चाहे ठीक से तो। इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि केंद्र में किसकी सरकार है, राज्य में किस पार्टी की सरकार है। दस साल के मनमोहन सिंह के राज में केंद्र सरकार से सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाने में कामयाब रहे गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी, क्योंकि वो तैयारी के साथ आते थे, उनको क्या चाहिए फोकस्ड होते थे, उनको केंद्र से किस तरह की मदद चाहिए या केंद्र का किस मामले में सहयोग चाहिए, उसके लिए वो पूरी संवैधानिक और प्रशासनिक तैयारी करके आते थे, इसलिए उनको फ़ायदा मिलता था।
केंद्रीय योजनाओं का सबसे ज़्यादा फ़ायदा गुजरात में उठाया उन्होंने मुख्यमंत्री रहते हुए, उनको इम्प्लीमेंट करने की इच्छा शक्ति दिखाई। उन्होंने इस बात में भेद नहीं किया कि केंद्र सरकार की योजना है तो इसका जो है राजनीतिक फ़ायदा कांग्रेस पार्टी को मिल जाएगा तो मैं इसको क्यों लागू करूं, जैसा इस समय कई राज्यों में हो रहा है। लेकिन विरोधी दल की सरकार हो, प्रतिस्पर्धी दल की सरकार हो, वहाँ से इस तरह की आवाज़ उठे समझ में आता है। बिहार, जहाँ बीजेपी और जनता दल यूनाइटेड की साझा सरकार चल रही है, जिसके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं, और बीजेपी बड़ी पार्टी होने के बावजूद बीजेपी ने उनको मुख्यमंत्री बनाया, इस बात को उनको याद रखना चाहिए। ये अलग बात है कि वो याद नहीं रखते। वो जब लालू प्रसाद यादव की आरजेडी के साथ गए थे तब भी आरजेडी उनकी पार्टी से बड़ी पार्टी थी, लेकिन उन्होंने इस बात को याद नहीं रखा। लालू प्रसाद यादव ने भी उनको मुख्यमंत्री बनाया। तो ये ये इतिहास जो अतीत है नीतीश कुमार का, ऐसा ही है कि जिसने उनको गले लगाया उसी को उन्होंने उसी की पीठ में घोंपाया। बीजेपी के साथ किया, फिर आरजेडी के साथ किया, अब फिर से बीजेपी के साथ करने की तैयारी में। ये पांचवा ऐसा अवसर है दिल्ली में जब नीतीश कुमार की मुख्यमंत्री के रूप में उपस्थिति होनी चाहिए थी। अगर वो किसी विरोधी दल के, गैर भाजपा विरोधी दल के नेता होते, मुख्यमंत्री होते तब भी। हाल के दो जो सबसे हालिया जो उदाहरण है वो है उस समय के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को दिया जाने वाला प्रधानमंत्री का रात्रि भोज, विदाई भोज, उसमें वो नहीं आए। जो मौजूदा राष्ट्रपति हैं उनके शपथ ग्रहण समारोह का मौका था, उसमें वो नहीं आए, जबकि सहयोगी दल के नाते उनको ज़रूर आना चाहिए था। अगर राजनीतिक दृष्टि से सोचते तब भी आना चाहिए था। पहली बार एक महिला, आदिवासी समाज की महिला राष्ट्रपति भवन पहुंची थी, इसका भी उन्होंने ख्याल नहीं किया। और अब ये नीति आयोग की बैठक में भी नहीं आए। जहां अब आप देखिए, बिहार जैसा प्रदेश जिसको कह सकते हैं कृषि प्रधान प्रदेश है, जहां अर्बनाइजेशन कम है, वहां अर्बनाइजेशन की ज़रूरत है, तो अर्बन गवर्नेंस की भी ज़रूरत है, और वहां कृषि क्षेत्र में बदलाव की भी ज़रूरत है अगर उसका विकास करना है। और सबसे बड़ी बात, शिक्षा के मामले में जो बदतर हालत है बिहार की, नीतीश कुमार के इतने लंबे समय के कार्यकाल के बाद भी, इसलिए नई शिक्षा नीति को लागू करना और तेज़ी से लागू करने से बिहार को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। लेकिन ये सब कंसिडरेशन नीतीश कुमार के सामने नहीं है। उनके सामने सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल कंसिडरेशन है। लेकिन नीतीश कुमार डरपोक नेता है।
वो कोई फैसला जो है हिम्मत के साथ ले नहीं पाते, डरते जब लेते हैं तो डरते डरते लेते हैं और चारों तरफ से सुनिश्चित कर लेते हैं कि वो सुरक्षित दायरे में है, तभी वो फैसला लेते हैं। कोई जोखिम का फैसला, इस तरह का फैसला उन्होंने अपने पूरे राजनीतिक जीवन में नहीं लिया है, या तो राजनीतिक मजबूरी में लिया है या सब ओर से अपने को सुरक्षित करने के बाद लिया है। तो वो ये चालाकी का खेल वो खेलते रहते हैं और आप देखिए कि किस हद तक वो जा सकते हैं। उनके सबसे विश्वस्त, सबसे करीबी रहे और अपने प्रशासनिक सेवा के दौर से करीबी रहे आरसीपी सिंह, जो अभी हाल तक केंद्र में मंत्री थे, जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुके और नीतीश कुमार का एक समय उनको अल्टर ईगो माना जाता था। उन आरसीपी सिंह को बेइज्जत करने में, अपमानित करने का कोई मौका नहीं छोड़ा उन्होंने। ये, ये उनके व्यक्तित्व का जो छोटापन है वो दिखाता है कि आपने उनको राज्यसभा में नहीं भेजा, ये आपका राजनीतिक फैसला था, आपको इसका अधिकार है, किसको भेजें नहीं भेजें ये पार्टी का फैसला होता है। आपने नहीं भेजा, इसमें कोई, कोई बुराई नहीं है, कोई गलत नहीं है, उस पर कोई सवाल नहीं उठा सकता। लेकिन आपने जिस तरह से नहीं भेजा, सवाल उस पर उठा। उसके बाद उनसे जिस तरह से घर खाली कराया गया रात में 12 बजे, उसके बाद अब जिस तरह से उनके परिवार पर सवाल उठाया गया, उनकी एक बेटी आईपीएस ऑफिसर है, दूसरी बेटी वकील है, उनकी संपत्ति को लेकर सवाल उठवाया गया और नतीजा ये हुआ कि आरसीपी सिंह ने जेडीयू की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। ये बताता है कि अगर आप नीतीश कुमार के ज़रा भी खिलाफ होने के बारे में सोच भी रहे हैं तो आपका हश्र आरसीपी सिंह का हो सकता है। ये जो उनके आसपास की कोटरी है, जो चार पांच लोग हैं, उनको ये संदेश है, उनको समझ लेना चाहिए कि अगर ज़रा भी गर्दन टेढ़ी करने की कोशिश की या, या गर्दन सीधी करने की कोशिश की, गर्दन हमेशा झुकी हुई रहनी चाहिए। अगर आपकी गर्दन तनी हुई है तो फिर आप आरसीपी सिंह बनने के लिए तैयार रहिए। लेकिन इतनी हिम्मत नहीं जुटा पाए कि आरसीपी सिंह को पार्टी से निकाल देते। अगर आपको लग रहा था कि वो पार्टी विरोधी काम कर रहे हैं, पार्टी के हित में काम नहीं कर रहे हैं, तो आपको पार्टी से निकालने का साहस दिखाना चाहिए था, नहीं दिखाया। केसीआर ने ये साहस दिखाया कि घोषणा करें कि वो नीति आयोग की बैठक का बहिष्कार कर रहे हैं। नीतीश कुमार ये साहस नहीं जुटा पाए। क्यों? क्योंकि अभी तक वो अपने को पूरी तरह से सुरक्षित नहीं कर पाए। जिस दिन वो अपने को पूरी तरह से सुरक्षित कर लेंगे, उसी दिन वो इस, इस तरह की घोषणा या इस तरह का साहस करते हुए दिखेंगे।
एक बार अपने जीवन में, मैं, मैंने पहले कहा कि एक बार भी नहीं, लेकिन एक बार उन्होंने जोखिम लिया था और औंधे मुंह गिरे। उसके बाद से उनकी हिम्मत नहीं हो रही है। और वो समय था 2013 का, जब नरेंद्र मोदी को भारतीय जनता पार्टी ने प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनाया, तो उन्होंने जोखिम लिया था और बिना सुरक्षा कवच अपना बनाए हुए उन्होंने गठबंधन तोड़ दिया था। 2014 का लोकसभा चुनाव अकेले लड़े और 40 में से सिर्फ दो सीटें सुशासन बाबू के हिस्से में आई। तो उनके सुशासन का, उनके जनाधार का यही यही आधार है, इतना ही आधार है, इससे ज़्यादा उनके पास नहीं है। इससे ज़्यादा के लिए उनको ज़रूरत होती है बैसाखी की। तो उन, उनका भाग्य ऐसा है कि कभी आरजेडी और कभी बीजेपी उनको बैसाखी के रूप में मिलती रहती है। इस घटनाक्रम से आप इतना मानकर चलिए कि नीतीश कुमार, मैं ये बार-बार काफ़ी समय से कह रहा हूँ, आपको लगता होगा कि क्यों बार-बार रिपीट कर रहे हैं, क्योंकि ये, ये इसमें समय ज़्यादा लग रहा है, इसलिए बार-बार बोलना पड़ रहा है। ये होना है, ये तय मानकर चलिए। बीजेपी और जेडीयू का गठबंधन नहीं चल पाएगा। अभी एक दिन पहले, दो दिन पहले ललन सिंह जो उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनका बयान कि अभी हमने तय नहीं किया है कि विधानसभा चुनाव मिलकर लड़ेंगे या नहीं। और ये बयान उनका आया है पटना में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के उस बयान के बाद कि हम 2024 और 2025 का चुनाव जेडीयू के साथ मिलकर लड़ेंगे। तो ये संदेश जो या संकेत दे रहे हैं नीतीश कुमार लगातार, वो ये है कि वो बीजेपी से दूर जाना चाहते हैं। बस समस्या उनकी इतनी है कि अभी वो नया आशियाना, नया ठिकाना या कहें कि नया अपना अपना जो शिविर है वो अभी पक्का नहीं कर पाए। जिस दिन, जिस तारीख को वो पक्का होगा उस दिन वो चले जाएंगे। तो नीतीश कुमार का बीजेपी से अलग होना तय है। सवाल ये नहीं है कि होगा कि नहीं, सवाल ये है कि कब होगा। और वो मुझे लगता है कि हो सकता है, हो सकता है लोकसभा चुनाव से पहले आए, क्योंकि लोकसभा चुनाव तक रुकने का धैर्य नीतीश कुमार में दिखाई नहीं दे रहा है। दिन पर दिन उनका डेस्परेशन, उनकी हताशा बढ़ती जा रही है और उस हताशा और निराशा में वो इस तरह के कर, काम कर रहे हैं जिसका उनके पास कोई तार्किक आधार नहीं है। जिस इस तरह का व्यवहार कर रहे हैं जिसका उनके पास कोई प्लॉजिबल एक्सप्लेनेशन नहीं है, कोई तार्किक तार्किक जवाब नहीं है। तो आने वाले दिनों में नीतीश कुमार की तरफ से इस तरह का व्यवहार और इस तरह का रवैया उनका इस इसमें इजाफा होने वाला है, बढ़ोतरी होने वाली है, ये कम नहीं होने वाला है। अब सवाल ये है कि बीजेपी ने तो अपनी ओर से ये स्पष्ट कर दिया है, ख़ासतौर से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के बयान के बाद ये स्पष्ट हो गया है कि बीजेपी अपनी ओर से इस गठबंधन को नहीं तोड़ेगी।
अब नीतीश कुमार के लिए मुश्किल यह है कि अगर बीजेपी तोड़ देती तो शायद उनके लिए आसानी होती। तो अब गठबंधन तोड़ने का जिम्मा उनके ऊपर आ गया है और वो अभी जोखिम लेने की हिम्मत जुटा नहीं पा रहे हैं, इसलिए चुप्पी है, इसलिए चुपचाप हैं। रविवार को नीति आयोग की बैठक में नहीं आए, लेकिन पटना में नेशनल हैंडलूम के एक कार्यक्रम में वो घूमते हुए नजर आए। तो ऐसा भी नहीं है कि उनका स्वास्थ्य नहीं ठीक है, लेकिन उनसे ये भी नहीं कहा गया कि, कि वो बताएं कि वो क्यों नहीं गए नीति आयोग की बैठक में। वो डिप्टी सीएम को भेजना चाहते थे, उनको मालूम है इसके बावजूद कि ये इसमें ये फोरम ऐसा है जो केवल मुख्यमंत्रियों का और लेफ्टिनेंट गवर्नर्स का है, इसमें और कोई नहीं जा सकता। फिर भी उन्होंने ये दिखाने के लिए एक चिट्ठी भेजी कि वो डिप्टी सीएम को अपने भेजना चाहते हैं प्रतिनिधि के तौर पर। जाहिर है कि वो मना हो गया। तो नीतीश कुमार क्या करने वाले हैं, इसका इंतज़ार कीजिए उनके अगले कदम का। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।